पहली कविता आपको याद है? आप
है मेरी इसमें है, लिखी है इसमें। पहली कविता सुनेंगे आप?
हाँ, मैं चाह रहा हूँ कि क्योंकि देखिए हम लोग जब बातचीत कर रहे हैं तो पीयूष जी का हर रूप सामने आना ज़रूरी है।
ये मैंने अपनी माँ को देखकर लिखी थी। वो बहुत तो जुल्म सहन किया करती, तो मैं उनसे पूछता था कि माँ आप इतना जुल्म सहन क्यों किया करती हो? तो उनका जवाब ये बनता था कि बेटा मैं ज़िंदा तो हूँ कम से कम। तो मैं बोलता था कि ऐसी ऐसी ज़िंदगी को तुम क्या चाटोगे क्या, मतलब इस ज़िंदगी को इस ऐसे ज़िंदा रहने में क्या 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 फ़ायदा। तो ज़िंदा हो हाँ तुम कोई शक नहीं, सांस लेते हुए देखा मैंने भी। ज़िंदा हो हाँ तुम कोई शक नहीं, सांस लेते हुए देखा मैंने भी है। हाथ और पैरों और जिस्म को हरकतें खूब देते हुए देखा मैंने भी। अब भले ही ये करते हुए होंठ तुम दर्द सहते हुए सख्त सी लेते हो, अब इतना भी कम क्या तुम्हारे लिए, खूब अपनी समझ में तो जी लेते। गहराती रातों में उठती कराहट को अंदर ही अंदर दबाते तो होगे, अगली सुबह फिर बरसने को बेताब कोड़ों को दिल में सजाते तो होगे। जमाने की ठोकर को सह के सड़क पे यूं चीखों की जहमत उठाते तो होगे, रोते से चेहरे पे लटकी सी गर्दन का थोड़ा इजाफा बढ़ाते तो होगे। सोचा कभी है कि जिंदा यूं रहने के मतलब के माने हैं कैसे कहीं, जिंदा यूं रहने के माने पे थूकें जो जिंदा यूं रहने का मतलब यही। बदबू की बलगम को खुशबू की मरहम बता के भरम में हो मलमल रहे, कीड़ा है वो संग कीड़ों की दुनिया में कीड़ा ही बन के जो हर पल रहे।
बात क्या बात क्या बात। ये कुछ इश्क किया कुछ काम किया पर तो बहुत बात हो चुकी है।
जी जी।
मैं आ, किताब <laughs> किताबों की दुनिया आपकी जो है और जो शब्दों की दुनिया है, जो अभिनय की दुनिया, अगर अभिनय में मैं पूछूं कि पीयूष भाई आपका जो कोई किरदार जो आपके दिल के करीब
वो पिक्चर फ्लॉप हो गई थी एक्चुअली, रिवॉल्वर रानी उसका नाम था, कंगना रनौत थी उसमें। वो पिक्चर फ्लॉप हो गई थी एक्चुअली। उसमें मैंने जो है जो कुछ मैंने एक्टिंग में सीखा था, पूरा एप्लीकेशन किया था और मुझे लगा था कि काफ़ी अच्छा एप्लीकेशन हुआ है, बड़ा अच्छा कैरेक्टर निकल कर आया था, लेकिन दुर्भाग्य से पिक्चर चली नहीं थी।
है, रंगमंच पे तो हैमलेट आपको इतना प्रिय है कि वो आपके साथ लगातार चल ही रहा है।
हैमलेट है ही।
आपने कुछ रंगमंच के मित्रों का जिक्र किया है इस किताब में, और दिल्ली के शहर भी बहुत सारे, चूँकि आपकी ज़िंदगी में जो शहर महत्वपूर्ण हैं, ग्वालियर, दिल्ली, मुंबई का आपने ज़्यादा जिक्र किया है, और जो इंडस्ट्रीज़ आपके साथ आई हैं वो रंगमंच एक अलग दुनिया है, मुंबई जिसको हम कहते हैं बॉलीवुड, उसकी एक अलग दुनिया रही है, उसका अनुभव रहा है। इन शहरों को आज आप किस रूप में देखते हैं? अब जब पीयूष सब कुछ उनके लिए, मतलब जब आप आपने शुरुआत की होगी, चाहे वो ग्वालियर रहा हो, चाहे वो दिल्ली रहा हो, चाहे वह मुंबई रहा हो, जब आप पहली बार गए होंगे, और अब जब अब आप इन शहरों को जाते हैं, देखते हैं, इनमें जीते हैं, कितना अंतर आया है? और आ, कौन सा शहर दिल के करीब है इन तीनों के?
अब तो बम्बई करीब है क्योंकि बम्बई में स्टेशन हूँ मैं, वहीं काम करता हूँ, वहीं परिवार है। ग्वालियर से भी मेरे पुराने जो है ताल्लुकात फिर दोबारा उपज चुके हैं। मैं बड़ा पसंद करता हूँ शहर को, जाता हूँ तो वहाँ पर दो दिन कम से कम जो है रिक्शा में या टेंपो में या गलियों में बिताता हूँ, वहाँ घूमता हूँ।
तो लोग पकड़ नहीं लेते आपको?
नहीं नहीं, मैं इतना नहीं जानते लोग बाग मुझे। और या फिर मैं जो है बंद कर लेता हूँ अपने चेहरे को और जो है रात को निकलता हूँ ऐसा कुछ करके, वरना इतना बड़ा स्टार नहीं हूँ सर मैं, ये गलतफहमी है आपकी।
अरे कैसी बात कर रहे हैं।
और बाकी दिल्ली में तो मैंने काम किया है, तो दिल्ली तो पर्टिकुलरली आता हूँ तो दिल्ली में एनएसडी में जो है बैठता हूँ अपने कैंपस में, दो दिन में कम से कम बैठता हूँ। आज भी गया था मैं सुबह, छात्रों से मिलता हूँ, बात करता हूँ, सिगरेट पीता हूँ उनके साथ में, चाय पीता हूँ उनके साथ में, उनकी प्रॉब्लम क्या चल रही है आजकल ये पूछता हूँ। और बाकी छोटे शहरों में जाना मुझे वाकई बड़ा पसंद है। वहाँ जाकर छोटे थिएटर ग्रुप से मिलना कि भाई क्या हो रहा है, उनकी बॉम्बे के बारे में बहुत सारी क्यूरोसिटीज़ हैं कि वहाँ पर क्या होता है सर, कैसे मिलता है चांस, कैसे मिलता है काम, कैसे मिलता है, वो सबको जो है उनको सांत्वना देना कि हो जाएगा, कोई टेंशन नहीं है, आ जाओ, और उनको गाइडेंस देना सही मायने में, उनको हतोत्साहित नहीं करना, उनको गाइड करना सही मायने में और बतलाना, दो टूक बतलाना कि वहाँ प्रॉब्लम क्या है, कैसे काम मिलता है। तो बॉम्बे आओ तो तैयार होकर आना, इतना जल्दी मत भागाना, तैयार होकर आना, यहाँ से तैयार होकर आना। हम भी तैयार होकर गए थे, मैंने 20 साल तैयारी की थी यहाँ पर, तो 20 साल तैयारी मत करना, वो ज़्यादा हो जाएगा।
आपको तो बुलाया गया था दोबारा।
दोबारा क्या?
बुलाया गया था आपको तो टिकट भेज के बुलाया गया था।
हाँ, टिकट भेज के बुलाया गया था बाद में। हाँ, बाद में ये स्थिति हो गई।
आप ऐसे पीयूष भाई देखिए अब सब कुछ दर्ज हो चुका है।
हाँ, बाद में स्थिति हो गई कि हाँ हाँ, नहीं सही बात।
तो अब आप अब आप भले ही हालाँकि आपके आपने अपना एक स्कोप छोड़ रखा है कि आपने कह दिया है कि औपन्यासिक आत्मकथा है तो आप जब चाहे कह दीजिए कि ये तो कल्पना थी मेरे साथ ऐसा हुआ नहीं था।
हाँ। हाँ, ऐसा ऐसा भी हो सकता है वैसे, अगर ज़्यादा फंस जाऊंगा तो मैं बोल दूंगा। हाँ हाँ।
तो आ, आपको तो बुलाया भी गया था और आप जब पहली बार लौटे थे तो ये उसके बारे में थोड़ा सा ये थोड़ा सा किस्सा ज़रूर बता दीजिए कि जब आप बम्बई से जिस घटना के चलते लौटे थे और शपथ ले के लौटे थे कि हम बॉम्बे नहीं जाऊंगे।
हाँ, मैं मैं एक लाश के साथ सो गया था एक्चुअली। वो मेरा एक दोस्त था, वो मैं स्ट्रगल के पीरियड में दादर वेस्ट में फुटपाथ पर रहता था, और रात को मेरा दोस्त था, वो दोस्त क्या था मतलब सीकिया करके बंदा था, वो स्मैक पी के आया करता था हमेशा। स्मैक पी के आया एक बार, उसके पास चादर थी जो कि मेरे काम आ जाया करती थी रात को, तो चादर से मैंने अपने आप को ढक लिया और सोते सोते उसके प्राण निकल गए। सुबह उठ के देखा मैंने कि उसके प्राण निकले हुए। तो उस घटना से मैं इतना डर गया था कि मैंने उसके बाद बॉम्बे छोड़ना उचित समझा। वहाँ छोड़ के यहाँ पर आया, यहाँ से मेरा थिएटर शुरू हुआ। अगर वो घटना नहीं होती तो मेरे ख्याल से ये थिएटर भी शुरू नहीं होता। तो उस घटना का मैं बड़ा धन्यवाद देता हूँ कि जो है अच्छा हुआ कि वो घटना हो गई और ये मेरा इतना बड़ा थिएटर जो है शुरू हुआ।